Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Cookies की रेसिपी, जिसे आप स्टोर करके भी रख सकते हो। तो आज हम बनाएंगे चोको न्यूटेला Cookies. तो आओ देखते हैं चोको चिप Nutella Cookies कैसे बनेगी और इसे बनाने के लिए मुझे क्या चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि आज हम बना रहे हैं Nutella Choco chip Cookies। तो Nutella Choco chip Cookies बनाने के लिए सबसे पहले हम एक स्पून से छोटे-छोटे पीस इस तरह से निकाल के न्यूटेला के फ्रीज़र में रख देंगे सेट होने के लिए, क्योंकि न्यूटेला आज हम यूज़ करेंगे स्टफिंग में अपनी Cookies की। तो आज हम बनाएंगे Nutella Choco chip Cookies। तो ये रख दिया मैंने फ्रीज़र में सेट होने के लिए आधे घंटे के लिए। इतने हम लेंगे एक बड़ा बाउल, बटर और चीनी एंड वनीला एसेंस। तो जितनी हम चीनी लेंगे उसी के इक्वल क्वांटिटी हम लेंगे बटर। तो दोनों को एक बाउल में डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये मैंने एक कप डाल दिया इसमें बटर और एक कप ही डालूंगी मैं इसमें पिसी हुई चीनी। तो जो आपका बटर है वो रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, अगर वो फ्रीज़र में होगा तो ढंग से मिक्स नहीं कर पाएंगे। तो ये मैंने रूम टेम्परेचर का बटर ले लिया है और अब इसमें हम डाल देंगे एक कप चीनी और अब इन दोनों को डाल के अच्छे से अब हम मिक्स करेंगे कि जिससे चीनी और बटर आपस में इस तरह से मिक्स हो जाए कि हमारा एक पेस्ट तैयार हो जाए। तो जितने मैं चीनी एंड बटर को मिक्स करती हूँ, आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखें और जो न्यू जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साइड में दबे हुए बेल के आइकॉन को भी दबा लें। तो ये देखो चीनी और बटर अच्छे से मिक्स होने लगे हैं। अभी इसे हम डाल देंगे वनीला एसेंस। तो ये कुछ ड्रॉप डालेंगे हम वनीला एसेंस की और इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। तो तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे, एक पेस्ट बनाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच दूध। और अब इन चीज़ों को फिर से अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से। तो ये हमारी चीनी, बटर और वनीला एसेंस अच्छे से मिक्स हो गए और थोड़ा सा मिल्क। तो ये हमारा बैटर कुछ इस तरह का होना चाहिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे बेकिंग सोडा।
तो ये हाफ़ स्पून डालेंगे हम इसमें बेकिंग सोडा और दो कप लेंगे हम मैदा। पहले डालेंगे इसमें हम एक कप मैदा और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखो ये मिक्स होने लगा है ब्रेड क्रम की तरह। अब इसमें हम डाल देंगे दूसरा कप मैदा भी और अब इसे डाल के हम एक डो की तरह तैयार करेंगे। तो इस तरह से आप इसे बटर को और मैदे को और चीनी को सबको मिक्स करेंगे और तभी इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच चोको चिप। और अब अपने हाथ की हेल्प से, फिंगर की हेल्प से अच्छे से इसका एक डो तैयार करेंगे, क्योंकि स्पून से डो बनना मुश्किल होता है। तो अब आप स्पून को रखें साइड में और हाथ से इसका एक डो तैयार करें। जैसे हम पूड़ियों का डो बनाते हैं, सेम उसी तरह से अब इस डो को हमें तैयार करना है। तो इसमें हमने डाला एक कप चीनी, एक कप बटर, दो कप मैदा, दो चम्मच चोको चिप और आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और दो चम्मच दूध। तो ये देखो इस तरह से हमारा डो एकदम बनके हो गया है तैयार। कि हम इस डो को आप कवर करके अच्छे से, चाहें तो आप कोई क्लीन फॉइल लगा दें या फिर किसी प्लेट से कवर करके एक घंटे के लिए रख दें इसे फ्रिज में। और अब एक घंटा हो गया है, आटे को निकाल लेते हैं बाहर।
अभी मैंने आटे को निकाल लिया फ्रिज में से बाहर, ये देखो इस तरह से सख्त है। और ये है जो न्यूटेला मैंने फ्रीज़र में रखा था सेट होने के लिए, और ये मैंने एक ट्रे लिया है बेकिंग ट्रे।
और इस बेकिंग ट्रे पे लगा दिया ये मैंने बटर पेपर। अब हम लेंगे थोड़ा सा डो। तो इस तरह से आप डो ले लें हाथ में और उसके सेंटर में बना लें एक छोटा सा स्पेस जिसमें हम लगाएंगे ये न्यूटेला। तो इस तरह से आप थंब से दबाते हुए, जैसे हम आटे में पराठे के टाइम पे स्टफिंग के लिए जगह बनाते हैं, सेम उसी तरह से बीच में जगह बनाएं और ये सोचें कि आपके पराठे की स्टफिंग। और इस तरह से न्यूटेला को आटे के अंदर दबा दें अच्छी तरह से, चारों तरफ से हथेली के बीच में रखते हुए एक गोल लड्डू की तरह बना दें। सो इसी तरह से देखो एक हमारी Cookies बन चुकी है। अब हम दूसरा पेड़ा तोड़ेंगे और इसके सेंटर में भी अंगूठे से करते हुए जगह बनाएंगे और उसमें न्यूटेला का पीस रखेंगे। तो इसी तरह से हम सारे Cookies को तैयार करेंगे। तो आज बन रही है हमारी choco chip cookies in microwave, तो जिसे हम बेक करेंगे अपने माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड पे। तो ये देखो मैंने फिर से एक और Cookies बना के तैयार कर लिए, लेकिन अभी हम बेक नहीं करेंगे। जितने मैं सारे Cookies को तैयार करती हूँ, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हो सके तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। और जो न्यू भाई बहन मेरे साथ जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आपसे बात करते हुए मेरी Cookies बनके तैयार हो गई। अब हमें रखेंगे फ्रिज में।
तो इस तरह से हम इसे रख देंगे फ्रिज में थर्टी मिनट्स के लिए और फिर इसे हम करेंगे बेक।
तो अब थर्टी मिनट्स हो चुके हैं तो इसे हम फ्रिज से बाहर निकालेंगे और अब इसे हम अपने माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड पे करेंगे बेक। तो मैंने जिसे किया हुआ है प्री हीट 180 डिग्री पे तो ये देखो पूरी तरह से गर्म है। तो अब इसे हम रखेंगे अपने कन्वेक्शन मोड पर पूरे थर्टी मिनट्स के लिए। Cookies को बनने के लिए 25 से 30 मिनट्स का टाइम लगता है। आप भी इसे चेक कर लें कि आपके माइक्रोवेव में कितना टाइम लगेगा, क्योंकि हर किसी के माइक्रोवेव में अलग अलग टेम्परेचर होता है। तो मेरा है एलजी का माइक्रोवेव तो इससे 900 डिग्री टेम्परेचर होता है। तो आप आप चेक कर लेना कि आपके माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड कितने पे प्री हीट किया था और उसे बनने में कितनी देर लगती है। तो इसलिए पहले आप उसे ट्वेंटी मिनट्स के लिए करें और उसके बाद फाइव फाइव मिनट का ब्रेक लेके भी आप कर सकते हैं। तो अभी मेरे माइक्रोवेव में हो चुके हैं थर्टी मिनट्स, जैसे मैं मैंने अपनी Cookies को किया था बेक। अब इसे हम निकालते हैं बाहर। तो ये देखो हमारी Cookies अच्छे से हो गई हैं बेक, इस पर आ चुका है गोल्डन कलर और अच्छे से वो थोड़ी सी क्रैक से होने लगी है। तो ये होती है इसकी पहचान कि हमारी Cookies एकदम परफेक्ट बेक हो चुकी है। तो अब इन्हें हमने बाहर निकाली और इसे अब थोड़ा सा हम ठंडा होने देंगे। तो ये देखो कितनी अच्छी क्रिस्पी बनी है।
बहुत ही क्रिस्पी बनी है। तो गाइस इनकी साउंड से भी जैसा आपको पता चल रहा होगा।
कि हमारी Cookies एकदम परफेक्ट और क्रिस्पी बनी है। तो अगर आप भी ऐसी Cookies बनाना चाहते हैं जो अंदर से एकदम सॉफ्ट है, देखो तोड़ के मैं आपको दिखाती हूँ, और चॉकलेट से भरी है, तो मेरी रेसिपी को फॉलो करें और हो सके तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। तो वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता है। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, see you, take care, enjoy Geeta Singh recipes. Happy cookies day. Bye bye, take care, stay home, stay safe.